Hello all, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं जनरलाइज रीडिंग करने जा रही हूँ जो कि वर्गो यानी कि कन्या राशि वाले लोगों के लिए है। ये रीडिंग मार्च 2021 के लिए है। ये एक जनरलाइज रीडिंग है। हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ कम्प्लीटली रेजोनेट करे, हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ बिल्कुल भी रेजोनेट ना हो, और हो सकता है ये रीडिंग आपके साथ पार्शली रेजोनेट हो। सो अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और आप अपनी किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So let's see March 2021 Virgo यानी कि कन्या राशि वाले लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। What are the energies for Virgo people for March 2021? What are the energies for Virgo people for March 2021? What are the energies of Virgo people for March 2021? What are the energies for Virgo people for March 2021? So bottom of the deck पर Five of Cups का कार्ड है। Let's see. Four of Cups, Two of Wands, Four of Wands, Ten of Cups, Five of Wands, Nine of Pentacles and Temperance का कार्ड है। So Virgo people, let's start the reading. सबसे पहले बॉटम ऑफ the deck को डिस्कस करते हैं। सब कुछ ठीक होने पर भी मन में एक उदासी आपके लगी रहेगी। आप चीज़ों से कंटेंटेड फील नहीं करेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि किसी चीज़ की कमी है और उस चीज़ को समझ पाना आपके लिए बहुत डिफिकल्ट होने वाला है। इस रीडिंग को आप चाहे जिस भी सेक्टर के लिए देख रहे हैं, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ है, चाहे आपकी प्रोफेशनल लाइफ है, चाहे लव लाइफ है, जॉब है, करियर है, बिजनेस है, फाइनेंसेस हैं, आपको अंदर से बेचैनी, अंदर से डिसकंटेंटमेंट की फीलिंग आती रहेगी। मार्च के महीने में कुछ एनर्जी उस तरह की होने वाली है कि आपको ऐसा लगेगा कि जो है उसमें कुछ ना कुछ कमी ज़रूर है। ओके, सो यहाँ पर first card is Five of Wands का कार्ड है। आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो दूसरे लोगों से मैच नहीं करेगा। आपके आसपास लड़ाई झगड़े की एनर्जी बनी रहेगी। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होने की वजह से हो सकता है कि आपकी किसी के साथ बहसबाजी हो, हो सकता है कि आपका एक ऐसा आर्ग्यूमेंट हो जो कि आपको लॉस दे सकता है, तो आपको इस आर्ग्यूमेंट से बचना है। अपनी लव लाइफ में अपने पार्टनर से आर्ग्यूमेंट करने की कोशिश मत कीजिएगा। हेल्थ के टर्म्स में भी ये चीज़ ठीक नहीं है। अगर आप बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी हेल्थ पर इफेक्ट आएगा। The other thing is that अपना जो ओपिनियन है वो ही सही है, इस चीज़ को अगर आप मानकर चलेंगे तो कहीं ना कहीं कुछ लैक हो जाएगा, कुछ चीज़ें आपके हाथ से मिस हो जाएंगी। तो अपने जो गुस्से को है थोड़ा शांत रखिएगा और चीज़ को एनालाइज करने की कोशिश ज़्यादा कीजिएगा। ओके, जॉब के अंदर किसी के साथ आपकी बहस ना हो, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बिजनेस में आपको अगर लगता है कि सामने वाला जो पर्सन है उसका ओपिनियन आपका ओपिनियन मैच नहीं कर रहा है तो दूसरे की बात सुन लीजिएगा। वैसा करना है कि नहीं वो आपके अपने हाथ में है। Okay, the other card over here is Four of Cups. जो ये आपके अंदर उदासीनता की एनर्जी है मार्च में, उसकी वजह से आप शायद कई अपॉर्चुनिटीज को भी मिस करने वाले हैं। कई बार ऐसा होता है हम अपनी ज़िंदगी में इतना स्ट्रगल कर चुके होते हैं कि अंदर से ही थक जाते हैं, समझ नहीं आता है कि किस तरह से अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करें, because कहीं ना कहीं आपने अपने इमोशंस को दबाया है। जो आपने अपने इमोशंस को दबाया है वो आपके लिए एक ब्लॉकेज बन गई है, जिसकी वजह से बिना मतलब के एक उदास एनर्जी को आप एक्सपीरियंस करने वाले हैं। आपको अपने आप से डिसअपॉइंटमेंट होगी, डिसअपॉइंटमेंट का रीज़न आपको समझ नहीं आएगा, लेकिन ऐसी एनर्जी में आप डेफिनेटली ऑपरेट करते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। The other card over here is Two of Wands का कार्ड है। आप फिर भी पारदर्शिता रखेंगे, दूर की चीज़ों के बारे में सोचना शुरू कर देंगे और उसके बारे में फ्यूचर की प्लानिंग आप बहुत ज़्यादा करते हुए मार्च में नजर आ रहे हैं। चाहे वो आपकी लव लाइफ है, आपकी मैरिड लाइफ है, आप उसके बारे में दूर के बारे में सोचेंगे कि इन फ्यूचर आपको कैसे चलना है। अपने जॉब के टर्म्स में भी अगर आप पारदर्शिता रखेंगे तो डेफिनेटली प्रमोशन के यहाँ पर चांसेस लग रहे हैं, लेकिन उस प्रमोशन से भी आपको कंटेंटमेंट नहीं होने वाली है, क्योंकि डिसकंटेंटमेंट की फीलिंग एक मेजर रोल प्ले करेगी मार्च 2021 में आप लोगों के लिए। Okay, the other card over here is Four of Wands का कार्ड है। कई वर्गो पीपल आप लोगों की सगाई हो सकती है, एंगेजमेंट की एनर्जीज है, मैरिज की एनर्जीज है, 1111 कार्ड है, फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। कई लोग नया घर ले सकते हैं, ऐसी एनर्जी है यहाँ पर। कैसल का कार्ड है और कई लोग अपने जो मैरिड लाइफ में एक अच्छा वक्त बिताने वाले हैं मार्च 2021 में। आपको एक ऐसा वक्त अपने पार्टनर के साथ गुजारने के लिए मिलेगा जो आपने शायद बहुत टाइम से सिर्फ उसके ड्रीम्स देखे हैं, उसको बिता नहीं पाए हैं आप, और वो मौका अब आपको मार्च 2021 में मिलने वाला है। घर में खुशहाली रहेगी। ओके, लेकिन वो जो डिसकंटेंटमेंट की फीलिंग है वो कहीं इस कार्ड में भी नजर आएगी आपको। मींस अपने घर में भी आप कहीं ना कहीं खुद ही डिसकंटेंटेड रहेंगे, आपके आसपास के लोग आपसे खुश रहेंगे, लेकिन आपको अंदर से एक बेचैनी लगी रहेगी। ये एक थीम बनता है मार्च 2021 में आप लोगों के लिए। ओके, जॉब आपको अपनी ड्रीम जॉब मिल सकती है, बिजनेस में अच्छा कर सकते हैं आप, नई जगह इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप कर पाएंगे। ओके, 10 ऑफ कप्स का कार्ड है, आपको इमोशंस जीने का मौका अब यहां से मिलेगा। ये जो मैं कह रही हूँ ना, आपने कहीं ना कहीं अपने इमोशंस अंदर ही अंदर दबा दिए हैं, जिसकी वजह से आपको ये डिसकंटेंटमेंट की फीलिंग हो रही है। अब आपके आसपास एक ऐसा माहौल बनेगा जहां पर आप अपने इमोशनल जो ड्रेनेज है उसको ठीक कर पाएंगे और दोबारा से अपने इमोशंस को जीना शुरू करेंगे। ये मार्च में इस चीज़ की शुरुआत होती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। आप अपने लव्ड वंस के साथ अच्छा वक्त गुजारेंगे। हेल्थ के ऊपर डेफिनेटली फोकस कीजिएगा। अगर आप हेल्थ के ऊपर फोकस नहीं करेंगे तो ये जो सैड एनर्जी की वजह से कहीं ना कहीं आप अपनी हेल्थ को इफेक्ट कर लेंगे। गुस्से पर काबू करना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर। ओवरऑल अच्छी एनर्जी है। ये जो एनर्जी है इससे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये हो जाता है लाइफ में, जिस तरह से हम स्ट्रगलिंग फेज से एक हाई फेज की तरफ को मूव करते हैं, अंदर से डिसकंटेंटमेंट की फीलिंग कहीं ना कहीं शुरू हो जाती है। तो this is a normal thing. Okay, यहाँ पर 9 ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। आप काफ़ी अबंडेंस की एनर्जीज में एक्ट करने वाले हैं। आपको फाइनेंशियल गेन्स होंगे। अगर बिजनेस में कहीं नई जगह पर आप इन्वेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं तो अब वो वक्त है, आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। सो मार्च 2021 आपके लिए बहुत सारी अबंडेंस, बहुत सारी प्रॉस्पेरिटी लेकर आ रहा है। Specially in terms of finances बहुत ज़्यादा आप गेन करने वाले हैं और उस गेन के साथ साथ आप उस चीज़ को एंजॉय भी करते हुए यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। अगर लव लाइफ की हम बात करें तो वहाँ पर अबंडेंस होगी, हैप्पीनेस को आप एंजॉय करेंगे। ओके, सेटिस्फेक्शन तो नहीं होगी अंदर से, लेकिन कहीं ना कहीं आपको एक स्टेबिलिटी ज़रूर नज़र आएगी। जॉब के टर्म्स में भी फाइनेंशियल गेन्स होने के चांसेस हैं, बिजनेस के टर्म्स में भी। और अगर आप कोई एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आप उसमें 100% सक्सेसफुल होंगे ऐसा नहीं है। उसका रीज़न ये है क्योंकि आपको अंदर से एक अच्छी फीलिंग नहीं आ रही है, आप कहीं ना कहीं उदास हैं। तो उसकी वजह से अगर कोई आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो पहले अपनी अंदर वाली एनर्जीज़ को एक बार ठीक कर लीजिए, उसके बाद उस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कीजिएगा। और अगर आपका कोई लास्ट ही अटेम्प्ट है तो उसे देने की कोशिश मत कीजिएगा, हो सकता है कि वो ना क्लियर हो पाए, तो थोड़ा सा चीज़ों को संभल कर भी चलिएगा। टाइम अच्छा है लेकिन अंदर से आप अच्छा फील नहीं करने वाले हैं। The other energy for you is temperance का कार्ड है। आप चीज़ों को बहुत ज़्यादा एनालाइज करेंगे, आप ये चीज़ों के बारे में सोचेंगे ऐसा होगा कि नहीं होगा, क्या जो मेरा पार्टनर है वो मेरे लिए सही है, क्या मैं सही डायरेक्शन में हूँ। आप ये भी सोचने वाले हैं कि जॉब में आपको आगे बढ़ना चाहिए, प्रमोशन के लिए एग्जाम देना चाहिए, आपको अपने करियर के बारे में सोचना चाहिए, नहीं सोचना चाहिए, इसके एडवांटेजेस क्या हैं, इसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं। आप बहुत स्लो मूव करते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। एनर्जी अच्छी चल रही है, बट आप एनर्जी को लेकर उतनी बारीकी से यहाँ पर मुझे रिएक्ट करते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। ये हाईएस्ट एनर्जी है वर्गो पीपल, कन्या राशि वालों के लिए। ऐसा नहीं है कि ये रीडिंग जो है वो सबके साथ रेजोनेट हो, कई लोगों के साथ ये रीडिंग रेजोनेट नहीं होगी। उसका रीज़न ये है क्योंकि आप एनर्जी साइकिल में कहीं ना कहीं पीछे होंगे। ये कोई राशिफल नहीं है, ये हाईएस्ट एनर्जीज हैं वर्गो पीपल आप लोगों के लिए। अगर रीडिंग मैच नहीं हो रही है, प्रीवियस मंथ की रीडिंग को देखिए, वहां पर मैं मोड ऑफ एक्शन देती हूँ, उस मोड ऑफ एक्शन को फॉलो कीजिए, आप डेफिनेटली इन एनर्जीज में आ जाएंगे। ऐसा नहीं है कि मार्च बीत जाएगा तो ये एनर्जीज खत्म हो जाएंगी, ये एनर्जीज एस्टैब्लिश हो चुकी हैं, ये एनर्जीज खत्म नहीं होंगी। इन एनर्जीज को एंजॉय करने के लिए आपको इन एनर्जीज तक पहुंचना होगा, उसके लिए आपको अपने ऊपर काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ओके, सो let's see कि आकाशिक रिकॉर्ड से आप लोगों के लिए क्या एनर्जी निकल कर आती है। Let's see. Okay, direct messages from universe, from Akashic record. So what are the energies for Virgo people? What are the energies for Virgo people for March 2021? March 2021 Virgo people आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है? Let's see what are the energies for Virgo people for March 2021. Okay, bottom of the deck is Uriel and the Sphinx का कार्ड है। Okay, Hilarion, the King of Roses, Two Worlds, the Queen of Keys. So Virgo people, सबसे पहले इस कार्ड को डिस्कस करते हैं। कहीं ना कहीं आप दोहरी जिंदगी जिएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया, आप अंदर से डिसकंटेंटेड फील करने वाले हैं, आप अंदर से उतना हैप्पी फील नहीं करेंगे, तो उसकी वजह से आप दोहरी जिंदगी जिएंगे। आपकी 3D की लाइफ ज़्यादा अच्छी होने वाली है, लेकिन इंटरनली आप कहीं ना कहीं कुछ खालीपन महसूस करेंगे। ये खालीपन दूर हो सकता है अगर आप अपनी हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट करें। आपको मेडिटेट करने की ज़रूरत है, आपको अपने लिए वक्त निकालने की ज़रूरत है। ओके, एनलाइटनमेंट की एनर्जीज आपके अंदर ही होती हैं। अगर आपको खालीपन महसूस हो रहा है, टेंशन महसूस हो रही है बिना किसी रीज़न से, और आप एक डबल फेसेड ज़िंदगी जिएंगे मार्च में अगर, तो आप मेडिटेट ज़रूर कीजिएगा, अपनी हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट कीजिएगा। डिवाइन आपको गाइड करेंगे किस तरह से आप इस सैड एनर्जी से बाहर निकल सकते हैं। The other card over here is the queen of keys. आप बहुत कॉन्फिडेंट फील करने वाले हैं। लोग आपको देखकर ये महसूस करेंगे कि आपके अंदर एक नया कॉन्फिडेंस जागा है। फाइनेंशियल गेन्स होते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। आप कोई नया प्रोजेक्ट शुरू कर सकते हैं। जॉब में सक्सेस के चांसेस हैं, लेकिन अपना वो जो खालीपन है ना, उसकी एनर्जीज के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे तो ये कॉन्फिडेंस आपका अंडर कॉन्फिडेंस में बदल जाएगा। तो ये जो वक्त अच्छा आ रहा है, कॉन्फिडेंट एनर्जीज के साथ आ रहा है, ब्राइट एनर्जीज के साथ आ रहा है, इसको संभालने की कोशिश कीजिए। अगर जॉब चेंज करना चाहते हैं, वक्त अच्छा है, आप कर सकते हैं। अगर आप बिजनेस के टर्म्स में बात करें तो किसी के साथ पार्टनरशिप करने की कोशिश मत कीजिएगा। वैसे आप नया वेंचर स्टार्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, हेल्थ की टर्म्स में अगर इसी तरह से सोचते जाएंगे, डेफिनेटली मेंटल हेल्थ पहले डिस्टर्ब होगी और उसके बाद फिजिकल हेल्थ तो डेफिनेटली मेंटल हेल्थ के साथ ही डिटोरेट होने शुरू हो जाती है। तो इस चीज़ के ऊपर आपको थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। The king of roses का कार्ड है। आप बहुत ज़्यादा इमोशनल फील करेंगे, आप सही और गलत में फ़र्क करने की कोशिश करेंगे लेकिन पूरी तरीके से कर नहीं पाएंगे। The reason is that क्योंकि इमोशंस बहुत ज़्यादा हैं अंदर, स्ट्रगल की वजह से सिर्फ आगे मशीन की तरह आप बढ़ते रहे हैं, मशीन की तरह काम करते रहे हैं, इमोशंस कहीं ना कहीं लैक हो रहे हैं। ओके, आप चीज़ों को एक नॉर्मल लेवल पर, आप कुछ वक्त नेचर के साथ बिताने की भी कोशिश करेंगे। यहाँ पर आप चीज़ों को नॉर्मल लेवल पर लाने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो कोशिश बेकार जाने वाली है क्योंकि ये जो खालीपन अंदर से आ रहा है इसको सिर्फ डिवाइन ठीक कर सकते हैं, आप इसके ऊपर कोई काम नहीं कर सकते। अगर आप कुछ कर सकते हैं तो सिर्फ मेडिटेट कीजिए और अपने आसपास अच्छे और बुरे लोगों में डिफरेंस करना तो डेफिनेटली आप सीख जाएंगे, लेकिन इस फीलिंग से बाहर कैसे निकलना है वो सिर्फ आपको डिवाइन ही बता सकते हैं। और यहाँ पर हिलारियन का कार्ड इस चीज को पक्का करता है कि जो चीज का जवाब आप खुद खोज नहीं पा रहे हैं, जिस चीज के बारे में सोच सोच कर आप बहुत ज्यादा परेशान रहने वाले हैं, अगर उस चीज की हेल्प आप डिवाइन से मांगे, उनसे इस चीज को क्वेश्चन करें, सरेंडर करें उनके सामने, तो आपको हेल्प एट हैंड मिलेगी। आपके जो एंसेस्टर्स हैं, डिवाइन हैं, एंजल्स हैं, वो आपको हेल्प करने के लिए तैयार हैं, लेकिन आपको हेल्प मांगने का तरीका आना चाहिए। तो अपने आप को जो आपकी लाइफ का एक ऐसा पार्ट है जो सिर्फ वो खुद से आप जीना शुरू करेंगे मार्च में, उस चीज़ के लिए डिवाइन के सामने सरेंडर कर दीजिए। अगर आप सरेंडर करेंगे आपको रास्ता मिल जाएगा कि आप उस सिचुएशन में से किस तरह से बाहर आ सकते हैं। So the other card over here is Uriel and the Phoenix का कार्ड है। डिवाइन आपको हेल्प करेंगे, डिवाइन आपको ड्रीम्स में भी आगे चलने का रास्ता बताएंगे और अगर आप स्ट्रेंथ के साथ उस रास्ते पर चलेंगे तो डेफिनेटली आप अच्छी एनर्जीज में आ जाएंगे, इस इमोशनल ब्रेकडाउन की एनर्जी से भी बाहर निकल जाएंगे। तो बहुत ही ब्राइट एनर्जीज हैं आपके लिए वर्गो पीपल, बहुत अच्छा वक्त है। सिर्फ इंस्पायर्ड एक चीज है कि कहीं दिल का कोना कुछ खाली है, कहीं अंदर ही अंदर उदासीनता है, और उस चीज़ को ओवरकम करने के लिए आपको अपनी हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सो let's see कि आपको मोड ऑफ एक्शन क्या फॉलो करना है मार्च में, ताकि चीज़ें आपके लिए आसान हो सकें, ताकि ये जो दोहरी ज़िंदगी है इससे आप ओवरकम कर सके। So what should be the mode of action for Virgo, यानी कि कन्या राशि वाले लोगों के लिए मार्च 2021 में क्या मोड ऑफ एक्शन है? Let's see. So what should be the mode of action for Virgo people for March 2021? What should be the mode of action? So let's take out some random card. So the first card is phases and cycles. Definitely ये card आना था. Okay. काली माँ का card है, facing fear. Okay. What else? Awakening presence, divine order. And the bottom of the deck is Lady Venus का कार्ड है, डाउनलोड्स एंड अंडरस्टैंडिंग का कार्ड है। Okay, so first of all ये जो वक्त आप लोगों के लिए आ रहा है इसमें आपका एक साइकिल चेंज हो रहा है, आप नए साइकिल में एंटर कर रहे हैं, इसलिए ये उदासीनता की एनर्जी है। यहाँ पर एक चीज खत्म होने वाली है और अंत ही आरंभ होता है। यहाँ पर एक नए साइकिल में आप एंटर कर रहे हैं। आपकी जितनी भी इल्यूजन्स हैं, जितने भी भ्रम हैं आपके आसपास, वो रिलीव होंगे। वो आपको पता लगेगा कि कौन सी एनर्जी आपके सामने भ्रम की एनर्जी थी, आपके सामने सच्चाई उजागर होगी और जितने भी आपके ब्लॉकेजेस हैं उन्हें आपको रिलीज करना है, ओवर थिंकिंग की एनर्जी से बाहर निकलना है। So the next card for you is Kali माँ का कार्ड है, फेसिंग फियर। जो आपके अंदर ये खालीपन आपको महसूस होने वाला है वो एक्चुअली आपका डर है, ठीक है। आपको स्पिरिचुअल पाथ की तरफ को मूव करना है, आपको अपने दर्द को जो आपने कहीं ना कहीं अंदर छुपा लिया है उसे बाहर निकालना है। आप माँ काली की आराधना कीजिए, आपके सारे डर, सारी एंजाइटी, सारे जो अंदर के ब्लॉकेजेस हैं वो बाहर की तरफ को आ जाएंगी। माँ काली का कोई भी मूल मंत्र लेकर आप चैंटिंग कीजिए और सैटरडे के दिन आप तेल का और काली जो उड़द की दाल होती है उसका दान कीजिए। ओके, और सैटरडे को आपको नॉनवेज बिल्कुल भी नहीं खाना है। माँ काली के नाम का श्रृंगार दान कीजिए Saturday के दिन, तो डेफिनेटली आप उस डर को ओवरकम कर पाएंगे। एक्चुअली अब ये खालीपन क्यों महसूस होने वाला है आपको, उसका रीज़न ये है कि अब आपकी एक स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट होने वाली है। आप इस स्पिरिचुअलिज्म के लिए शायद तैयार नहीं हैं या आपको रास्ता नहीं पता है, इस कारण आप कहीं ना कहीं अपने अंदर वो खालीपन महसूस करने वाले हैं। और जो लोग मेडिटेशन करना जानते हैं, जो ये स्पिरिचुअल अवेकनिंग के बारे में जानते हैं, उनके लिए ये रास्ता, ये जो वक्त आ रहा है, ये आसान हो जाएगा। और जिन्हें इस चीज़ की नॉलेज नहीं है उनके लिए ये टाइम थोड़ा सा tough in terms of your self, वो थोड़ा सा मुश्किल होने वाला है। Okay, the other mode of action यहाँ पर अवेकनिंग प्रेजेंस का कार्ड है। यूनिवर्स आपके साथ हैं, आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आप प्रोटेक्टेड हैं, लेकिन ये प्रोटेक्शन को फील करने के लिए आपको डिवाइन को सरेंडर करना होगा। आपको मंडे के दिन व्हाइट कलर के कपड़े डालने हैं, अपने थ्रोट चक्रा पर काम करना है, अपने थर्ड आई चक्रा पर काम करना है और अपने क्राउन चक्रा पर काम करना है। Okay, so this is your mode of action. और जो अगला मोड ऑफ एक्शन है वो ये डिवाइन ऑर्डर का कार्ड है। डिवाइन आपको एक ऑर्डर दे रहे हैं कि आपको जो सही लगता है, जो आपकी हायर सेल्फ को सही लगता है, वो काम कीजिएगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ का लेसन आपके सामने अनफोल्ड हो रहा है और यहाँ पर भी आपको थर्ड आई चक्रा पर काम करना है और अपने क्राउन चक्रा पर काम करना है। ये आपका मोड ऑफ एक्शन रहने वाला है। The other card over here is Lady Venus का कार्ड है। आपकी जिंदगी में सच्चाई उजागर होने वाली है। जिन जिन चीज़ों को लेकर आपको भ्रम रहा है, जो चीज़ें आपसे छुपी रही हैं, वो आपके सामने निकल कर बाहर की तरफ को आएंगी। आपका अपने आप से एक अटूट नाता बनेगा। ओके, और डिवाइन ये नाता बनाएंगे, आपको हेल्प करेंगे, आपको वो रास्ता दिखाएंगे। फ्राइडे के दिन आप व्हाइट कलर के कपड़े डालेंगे और इत्र या परफ्यूम लगाना आप बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। ये आपका मोड ऑफ एक्शन रहने वाला है फॉर मार्च 2021। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। थोड़ा सा इस मोड ऑफ एक्शन को अगर फॉलो करते हैं, डेफिनेटली आप वो जो आइसोलेटेड एनर्जी है उसमें से कहीं ना कहीं बाहर निकल आएंगे। सो अब देखते हैं कि डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग, क्या मैसेजेस देना चाहते हैं Virgo people for March 2021. What should be the energy? What are the messages actually? What are the messages from divine for Virgo people for March 2021? Okay, first card तो यहाँ से है, miracles का कार्ड है। डेफिनेटली चमत्कार होने वाले हैं आपकी जिंदगी में। Okay, two cards. Finding Century, I was waiting for this card and it came out. Okay, one more card. Great Adventure, bottom of the deck, Distant Thunder.
सबसे पहले ये कार्ड, डिवाइन आपको ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि आपको ऐसा लगता है कि शायद जिंदगी में अब भी कुछ गड़बड़ हो जाएगी, आपको शायद दोबारा से स्ट्रगल की एनर्जी में एंटर करना पड़ेगा। ये आपका खुद का डर है। इस डर को, ये जो काले बादल आपको नजर आ रहे हैं ना, ये सिर्फ आपकी इल्यूजन है, इसको क्लियर कीजिए। डिवाइन आपको ये मैसेज देना चाहते हैं। The other card for you is great adventure का कार्ड है। देखिए, जब नाव मझधार में फंस जाती है तो कहीं ना कहीं किनारा तो जरूर मिलता है, डरने की बात नहीं होती है। जितने मर्जी वेव्स ऊपर हों, किनारा जरूर मिलेगा अगर आप रिस्क लेकर आगे की तरफ को चलेंगे। तो ये ग्रेट एडवेंचर का टाइम है, आप अपने आप को एक्सप्लोर करने वाले हैं। आपको डर इसलिए लग रहा है कि पता नहीं वक्त कैसा आपके सामने आ जाएगा। डिवाइन आपको ये कह रहे हैं कि ये रिस्क लीजिए और आगे की तरफ को बढ़िए, आपकी नाव को किनारा जरूर मिलेगा। The other card over here is choosing your path. Divine आपसे ये कहना चाहते हैं कि हर एक चीज मुमकिन है आपके लिए, लेकिन जो चीज की जरूरत है वो ये है कि आप अपना पाथ चूज करें। आप अपने पाथ को ही चूज नहीं कर पा रहे हैं, आपको समझ नहीं आएगा मार्च में कि किस रास्ते की तरफ को चलना है। तो अपने पाथ को चूज करने का जो इंट्यूशन आपको अंदर से आना चाहिए वो तभी आएगा जब आप अपने ऊपर काम करेंगे। अपना सही रास्ता चुनिए, डेफिनेटली डिवाइन आपके साथ हैं। The next card over here is finding sanctuary का कार्ड है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपका एक स्पिरिचुअल टाइम स्टार्ट हो रहा है, स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट हो रही है, तो इस रास्ते को फाइंड आउट कीजिए। डिवाइन आपको कह रहे हैं आपके आसपास ऐसा माहौल बनेगा जहां पर आपके लिए एक स्पिरिचुअल सोर्स खुलेगा। उस चीज का ध्यान रखिएगा, उस रास्ते को पहचानने की कोशिश कीजिएगा, आपको वो मौका, वो गाइडेंस डेफिनेटली मिलेगी। तो इस चीज के ऊपर आपको फोकस करना है और ये ब्लेसिंग है डिवाइन की आपके लिए। आपकी ज़िंदगी में मिरेकल्स होने लगेंगे अगर आपने इस रास्ते को पकड़ लिया तो डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी में मिरेकल्स होने लगेंगे। आपकी ज़िंदगी एक ड्रीम लाइफ जैसी होगी, एक अनएक्सपेक्टेड सी लाइफ आप जी पाएंगे और वो बहुत अच्छी होगी। डिवाइन का प्लान आपके प्लान से ज़्यादा बेटर है, इसमें कोई शक नहीं है। So I hope Virgo people आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको रीडिंग कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है कि मेरी वीडियो से किसी को अपनी ज़िंदगी में मोटिवेशन मिल सके। अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस हैं और आप अपनी किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब आप मेरे चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब के बटन के साथ ज्वाइन का बटन है, वहाँ क्लिक कीजिए। वहाँ दो लेवल्स नजर आएंगे। जिस भी लेवल पर आप चाहते हैं मेंबरशिप को ज्वाइन करना, आप कर सकते हैं।
वहां पर आपको एक्सक्लूसिव कंटेंट देखने के लिए मिलेगा, जिसके अंदर balancing video, healing video, manifestation video, ये सब वहां पर अवेलेबल होगी। अगर आपको ज्वाइन का बटन नहीं नजर आता है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक कीजिए, वहां पर पेट्रियन का ऑप्शन है, वहां पर क्लिक करके खुद को रजिस्टर कीजिए, वहां पर भी आपको एक्सक्लूसिव कंटेंट देखने के लिए मिलेगा। So thanks for watching, see you soon.